स्टार्ट करिए। यूनिट वन एंड टू हमने कंप्लीट किया है। यूनिट वन में हमने nature of the contract, two में कंसिडरेशन देखा था। अभी थ्री यूनिट वन का ही डिटेलिंग है। Other essential elements of a contract, agreement को कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए उसमें कौन से कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स, फैक्टर्स आवश्यक है, वो हमें डिटेल में देखना है। ये यूनिट पढ़ के आप क्या सीख लोगे? After studying various this units you would be able to understand. क्या समझ लोगे? सबसे पहले कॉन्ट्रैक्ट की इनकैपेसिटी के इंग्रेडिएंट्स, यानी माइनर है, अनसाउंड माइंड है, डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ है, ये सब इनकैपेसिटी यानी नॉट कैपेबल, यानी नहीं कर सकते। कौन कौन बंदे कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते वो हमें यहाँ पे लर्न करना है। हेलो, सेकंड क्या बोल रहे हैं? माइनर के साथ के कॉन्ट्रैक्ट है, उसके लीगल कंसीक्वेंसेस क्या होंगे? हमने एक बार माइनर से कॉन्ट्रैक्ट तो कर लिया, और उसकी राइट्स ड्यूटीज क्या होगी, कौन लायबल होगा, वो भी हमें यहाँ सीखना है। और बहुत ही well known concept, familiar concept, जाना हुआ concept, that is the consensus ad idem. That is the consensus ad idem. Latin word है। What is consensus ad idem? Consensus ad idem यानी parties agreed upon same thing in same sense. जो चीज जैसे बोली जाइए वैसे ही समझना है। आप बोले टाइटेनिक, टाइटेनिक ओरिजिनल शिप की बात कर रहे हैं, प्रदर्शन ग्राउंड में खेलने का ले आए वो नहीं। जो चीज जैसे बोली है वो चीज वैसे ही समझते हैं। Identity of the mind, offerer and acceptor, दोनों की आइडेंटिटी ऑफ द माइंड है, दोनों वह चीज वैसे ही समझ रहे हैं। मैंने बोला Dhirubhai is the director of Tejwani Institute. आप क्या समझे धीरूभाई अंबानी, लेकिन पास में रहने वाला धीरूभाई था। It is not consensus ad idem. Jaideep Jaya को देखने गया तो उस लड़की ने बोला था बीए, लेकिन जयदीप जल्दी में था, वो सीए समझ बैठा। No same thing in the same sense, no consensus ad idem. यहाँ पे फ्री कंसेंट नहीं हो सकती, चिंता मत करो, ये सब तो सिर्फ नाम है, डिटेल में तो एक एक चीज देखेंगे, तब तो बहुत सारे एग्जाम्पल देखना है। बाद में डिफरेंट एलिमेंट समझने हैं जिसकी वजह से हमारी कंसेंट विशिएटेड यानी यूजलेस, कंसेंट होने का कोई मतलब ही नहीं है। ऐसे कौन सी सिचुएशन है, एलिमेंट है, परिस्थितियां है जिसकी वजह से फ्री कंसेंट यूजलेस है, फ्री कंसेंट होने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि कंसेंट फ्री नहीं है।
फ्रॉड, मिसरिप्रेजेंटेशन, कोर्शियोइन, उस सब का डिफरेंस क्या है डिटेल में हम सीखेंगे। कब कोई भी कॉन्ट्रैक्ट का ऑब्जेक्ट और कंसिडरेशन अनलॉफुल होता है। दारू की बोतल गुजरात में दिया, कंसिडरेशन अनलॉफुल। प्रोस्टिट्यूट का काम स्टार्ट किया, इमोरल, ऑब्जेक्ट अनलॉफुल, ये सब कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सकते। और लास्ट कंसेप्ट है oppose to the public policy. बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, oppose to the public policy. हमारी सोसाइटी को नुकसान पहुँचाने वाले सब कॉन्ट्रैक्ट इलीगल है, इन्फोर्स नहीं हो सकते, अमल में नहीं ला सकते। ये हमने सिर्फ ओवरव्यू देखा, क्या-क्या टॉपिक हमें लर्न करना है, वही चीज चार्ट में प्रेजेंट किया है। सबसे पहले हम इस यूनिट में capacity of the contract learn करेंगे। जो 18 साल का है, जो मेजर है, वही कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। जो साउंड है, जो अपना इंटरेस्ट देख सकता है, वही कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। और जिसने लॉ ने डिस्क्वालीफाई नहीं किया, गैर लायक नहीं बोला है, इनएलिजिबल नहीं बोला है, वही बंदा कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। Major, sound and qualified person can enter into a contract. उल्टा बोलो तो minor, unsound and disqualified can not enter into a contract. एक एक टॉपिक डिटेल में देखेंगे। बाद में फ्री कंसेंट देखना है। कब फ्री कंसेंट है? Contract not due to this reasons, नीचे दी गई कारण से हम कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं हुए हैं तो ही फ्री कंसेंट है। किसी के दिमाग पे गन रख के क्वेश्चन से कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हुए तो वो वैलिड नहीं है। अनड्यू इन्फ्लुएंस रिलेशन का यूज किया स्टूडेंट एंड टीचर, उसका मिसयूज किया, कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। फ्रॉड, लड़का एवरी मंथ 1 लाख अर्न करता है, साल में भी नहीं करता है, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दिया, फ्रॉड है, फ्री कंसेंट नहीं है। मिसरिप्रेजेंटेशन आगे हम देखेंगे, फ्रॉड में जान के हमने गलत इंफॉर्मेशन दिया है और मिसरिप्रेजेंटेशन में हमें मालूम नहीं था कि ये गलत है, अनजाने में मिस्टेक हुई है, that is the misrepresentation and mistake. बाद में लॉफुल कंसिडरेशन, लॉफुल ऑब्जेक्ट हमें लर्न करना है and not expressly void, law ने उसको वॉइड नहीं किया होना चाहिए। ये तो सिर्फ ओवरव्यू देखा है, उससे कुछ याद नहीं रहता है, एक एक चीज डिटेल में समझनी पड़ती है। चलो हम समझे। 1.44 पेज निकालो, अभी तो सिर्फ इंट्रोडक्शन 2 लाइन का दे दिया है आपको।
आपको समझाया एग्रीमेंट किसको बोलते हैं? फर्स्ट लाइन में बोला है agreement result proposal by one person. Kamla ने कौशल को बोला do you want to marry with me? Proposal by one person, proposal by one party, acceptance by other party. Kaushal बोलेगा तेरे बिना कोई नहीं, हो गया एग्रीमेंट, हो गया कॉन्ट्रैक्ट। उसका मतलब कॉन्ट्रैक्ट में क्या जरूरी है? Proposal by the one person, acceptance by the other person. वो हमने डिस्कस कर लिया है फर्स्ट यूनिट में। What is offer, what is acceptance, what is consideration. Now we will discuss. अब हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं? एग्रीमेंट को इन्फोर्सेबल बाय लॉ बनाने के लिए, एग्रीमेंट को कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए हमें कौन से कौन से एलिमेंट होने चाहिए। Section 10 again overview. If agreement satisfied following condition, नीचे दी गई शर्तें पूरी होगी तो ही एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट होगा। फर्स्ट कॉम्पिटेंट यानी major sound. Second free consent, not due to coercion, undue influence, fraud, misrepresentation. Third lawful consideration, lawful object. हमारा हेतु भी अच्छा होना चाहिए, हम जो दे रहे हैं वो अवेज भी हमारा सही होना चाहिए। और not void express by law, law ने मना नहीं बोला होना चाहिए। ये ओवरव्यू देख लिया, अब डिटेल में जा रहे हैं। सबसे पहले कंपिटेंस ऑफ ए पार्टी, वो पार्टी सक्षम होना चाहिए कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, वो पार्टी कैपेबल होनी चाहिए, एलिजिबल होनी चाहिए। उसके हमें टॉपिक सेक्शन 11 के मुताबिक देखना है। कंपिटेंट में सबसे पहले चीज क्या है? Every person is competent to contract. हर एक बंदा कंपिटेंट है, एलिजिबल है, सक्षम है। कब सक्षम है? वो मेजर है। Majority according to law. Kartik तो बोलेगा, बोलेगा मैं मेजर हूं, लेकिन इस पर लॉ क्या बोल रहा है? You have completed 18 years, 18 साल का है तू तो ही तू मेजर है। जो लॉ सब्जेक्ट टू विच, जो लॉ आपको लागू पड़ता है उसी लॉ के मुताबिक आप मेजर होने चाहिए। साउंड माइंड होना चाहिए, नॉट डिस्क्वालिफाइड, गैर लायक इनएलिजिबल लॉ ने नहीं बोला होना चाहिए। वही चीज दूसरे वर्ड्स में बोला है आपको। तीन तरीके के लोग हैं जो कैपेबल है, first major, second sound and third not disqualified. Let we see now interesting, who is a major, depth study. हाँ, हमारे इंडिया में कौन सा एक्ट है? सीपीटी में एमसीक्यूज में पूछते थे, इंडियन मेजोरिटी एक्ट 1875। हम इंडिया के डोमिसाइल हैं, हमें इंडिया का एक्ट अप्लाई करना है। As per Indian Majority Act 1875, who have completed the age of 18 years during the single day in a year and domicile in India, India का रहवासी होना चाहिए।
18 साल पूरे साल में कभी भी उसके खत्म होने चाहिए। 18 साल में एक दिन भी बाकी है तो तब तक वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता। 18 साल खत्म होते ही eligible for a contract. Friends, almost of you are not a major, you are not able to enter into a contract. इसीलिए तो आप कॉलेज में जाते हो ना, तो आपका वाली की और सुग्रीव की साइन मांगते हैं, आपके गार्डियन की साइन मांगते हैं। सिर्फ आपकी साइन में कोई बंदा आपको कॉलेज में एफ वाई बी कॉम में एडमिट नहीं करेगा। You are not eligible into a contract. आपको बुरा लगेगा लेकिन मैं क्या करूं, लो बोल रहा है, यू आर नॉट एलिजिबल। अच्छी बात है, आगे देखेंगे क्यों अच्छी बात है, वो आगे देखेंगे। माइनर के साथ के एग्रीमेंट पहले से ही वॉइड है, वॉइड है इनिशियो शुरू से, वेरी बिगनिंग पहले से, एब इनिशियो लैटिन वर्ड है। Contract made by a minor void ab initio. Minor is not competent to a contract. Minor के साथ के कॉन्ट्रैक्ट रद्द है, कैंसल है, अमल में नहीं ला सकते, शुरू से ही कैंसल है, जब से किया तब से ही कैंसल है। फ्रेंड्स, आपको तो केस स्टडी भी आते हैं। केस स्टडी दो तरीके के होते हैं, एक एग्जाम्पल टाइप के होते हैं, आपको एग्जाम्पल दिए जाता है ए एंड बी का बना के, और दूसरा कोर्ट का केस स्टडी होता है। यहाँ पे माइनर का वेरी वेल नोन बहुत पुराना केस स्टडी है, मोहरी बीबी वर्सेस धर्मदास घोष, 1903, 120 इयर्स पहले का केस स्टडी है, हम लर्न कर रहे हैं। एक माइनर था, 20,000 रुपीस बोरो किए थे और मॉर्गेज डीड में यानी गिरो खत बनाया था, लिख के दिया था ये प्रॉपर्टी मैं आपको दे रहा हूं, और मेजर हो गया। मेजर होने के बाद उसने ही यानी धर्मदास ने नया मॉर्गेज डीड एग्जीक्यूट किया तो वो वैलिड नहीं है। जब धर्मदास माइनर था, मोहरी बीबी के पास से मनी बोरो किया था, तब उसने अपनी प्रॉपर्टी का एक गिरो खत लिख के उसको मॉर्गेज भी रख दिया था, मैं पेमेंट न करूं तो ये प्रॉपर्टी बेच के ले लेना। लेकिन तब धर्मदास तो माइनर था, मेजर हुआ, मेजर होने के बाद नया मॉर्गेज डीड दिया तो वो भी वैलिड नहीं है, वो भी विदाउट कंसिडरेशन माना जाएगा। माइनॉरिटी के टाइम कुछ भी हम डीड बनाते हैं वो वॉइड है, कैंसल है, उसको माइनर को लोन रिपे करने की जरूरत नहीं है। लेंडर रिक्वेस्ट करेगा नया डीड बनाएँगे तो भी वैलिड नहीं है। इसीलिए सेक्शन 10 ने बोला है incompetent person, incapable person, ineligible person contract में एंटर नहीं हो सकता।
फ्रेंड्स, इसीलिए तो बोल रहा हूँ माइनर होना अच्छी बात है, आप लायबल नहीं होंगे, मेजर होना ही नहीं चाहिए, लेकिन आपके हाथ में नहीं है। No ratification after attaining the majority. आपने माइनर था तब कुछ प्रोमिसरी नोट लिखा था, माइनर था तब आपका कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी खड़ा हो रहा था, तब मेजर होने के बाद आपने नया एग्रीमेंट कर दिया। आज मैंने आपसे 1 लाख का गुड्स परचेस किया और मैंने साइन करके प्रोमिसरी नोट हुंडी दे दिया आपको, बाद में मैं मेजर हुआ, नया प्रोमिसरी नोट लिया, लेकिन गुड्स तो पुराना था, जब माइनर था तब का ही लिया हुआ था, तो माइनर था तब का मैंने जो गुड्स लिया था वो विदाउट कंसिडरेशन माना जाएगा। इसीलिए मेजर होने के बाद नया प्रोमिसरी नोट लिखूंगा तो भी वो वैलिड नहीं है। माइनर मेजर होने के बाद भी एग्रीमेंट को रेटिफाई नहीं कर सकता। जब वो माइनर था तब किया हुआ कॉन्ट्रैक्ट, तब का कंसिडरेशन, तब का गुड्स, सब वॉइड है। एग्जाम्पल दिया हुआ है, एग्जाम्पल 1 में एक्स माइनर था, उसने प्रोमिसरी नोट लिखा था, मेजर होने के बाद नया प्रोमिसरी नोट लिखा, लेकिन वो विदाउट कंसिडरेशन होने की वजह से वॉइड है। Friends, minor can take the benefit, minor can be beneficiary from the out of contract. Minor responsible नहीं हो सकता, जवाबदार नहीं बन सकता, लेकिन माइनर फायदा तो ले सकता है। माइनर प्रोमिसरी नोट लिख के दे नहीं सकता, दूसरे के पास ले तो सकता है। मेजर बंदा प्रोमिसरी नोट लिख के देगा तो माइनर उस पर स्यू भी कर सकता है, कोर्ट में भी ले जा सकता है। माइनर पार्टनरशिप फर्म में सभी की कंसेंट लेके प्रॉफिट में पार्टनर बन सकता है, प्रॉफिट में पार्टनर बन सकता है। इसीलिए माइनर बाउंड नहीं हो सकता है, लेकिन major against the minor bound हो जाता है। माइनर मॉर्गेज डीड देता है तो वैलिड नहीं है, दूसरा माइनर को देता है तो वैलिड है। एग्जाम्पल 3 से पहले आपको फोर्थ पॉइंट दिया हुआ है, minor can always plead the minority. Minor always can argue that I was the minor, although false representation of the age है। माइनर था, अपना गलत एज रिप्रेजेंट किया, मैं तो 25 इयर्स का हूँ, मेरा हाइट देख लो, वेट देख लो, हाइट वेट से एज मालूम नहीं पड़ती, मिसगाइड होता है। छोटा है वो बड़ा लगता है, बड़ा भाई छोटा लगता है, वाइसे वर्सा। इट मीन्स माइनर गया, बोल दिया मैं माइनर था, माइनर बोल के लोन लेके आ गया। जब लोन देने वाला लेंडर हमारे पास आया, मनी का इंस्टॉलमेंट भरो, तो माइनर बोल सकता था मैं तो माइनर था।
एज है वो तो गलत थी, वो बच सकता है, डिफेंस कर सकता है। एग्जाम्पल भी आपको दिया हुआ है, फॉल्सली रिप्रेजेंट किया एग्जाम्पल थ्री में, वो ट्वेंटी थाउजेंड बोरो करके आ गए, रीपेमेंट के टाइम डिनाई किया, मना बोला मैं पेमेंट नहीं करूंगा। At that time what happens, there is a fraud. Fraud होने की वजह से भी माइनर तो बोल पाएगा मैं माइनर था, reality I was a minor, मैं नहीं पे करूंगा। माइनर गलत एज दे के भी बाद में छटक सकता है, मना बोल सकता है, एक्सक्यूज हो सकता है। Liability of the necessary, minor और उसके पे डिपेंड है, लीगली बाउंड, दोनों दो भाई बहन ही है और कोई आए नहीं आगे पीछे, माँ बाप नहीं है, कोरोना में चले गए, तो माइनर अपनी सिस्टर को मेंटेन करने के लिए लीगली बाउंड है, माइनर है तभी भी। माइनर ने अपने के लिए और जिसके लिए लीगली बाउंड है उसके लिए कुछ भी नेसेसरी ली है, फूड है, मेडिकल है, एजुकेशन है, उसके लिए कुछ भी लिया हुआ है बेनिफिट, तो माइनर पर्सनली लायबल नहीं है, माइनर की प्रॉपर्टी लायबल है। माइनर के पास बीस हजार की प्रॉपर्टी है, नाइन्टी थाउजेंड का लैपटॉप लिया है तो सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड ही पे करेगा, पढ़ने के लिए लिया था, मूवी देखने के लिए नहीं। माइनर को लग्जरियस आइटम दी गई है तो उसकी प्रॉपर्टी भी लायबल नहीं है। What is necessary, what is luxury depends on the status in the life. यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट में बाय मिस्टेक स्टेशन लिखा है, स्टेटस ऑफ द लाइफ। आपके लाइफ के स्टेटस से मालूम पड़ता है कि वो आपकी नेसेसरी हो सकती है या नहीं। माइनर की नेसेसरी है, माइनर के पास सफिशिएंट सप्लाई नहीं है, ऐसी सिचुएशन में ही माइनर की प्रॉपर्टी लायबल होती है। माइनर इन्फेंट है, उसका एजुकेशन और कोई फ्यूनरल सेरेमनी, अंतिम संस्कार, ऐसा कुछ करने के लिए किसी से मनी लिया है तो माइनर की प्रॉपर्टी लायबल होगी एज पर हिज स्टेटस। आपको यूटिलिटी देखना है, ऑर्नामेंट्स नहीं, ऑर्नामेंट है वो लग्जरियस है, उसका यूज चाहिए, उसको पढ़ने के लिए चाहिए, खाने के लिए चाहिए, मेडिकल रीजन के लिए चाहिए, तो ही उसका नेसेसरी हो सकता है। एग्जाम्पल फोर देखो, सेवेंटी थाउजेंड का लैपटॉप, ट्वेंटी थाउजेंड ही उसकी प्रॉपर्टी, ओनली रिकवरेबल ट्वेंटी थाउजेंड, बाकी का फिफ्टी थाउजेंड माइनर पे नहीं करेगा तो चलेगा। Contract by guardian, friends guardian जो है ना, गार्डियन उसके पेरेंट्स माइनर के बेनिफिट के लिए, माइनर के बिहाफ, माइनर के अंदर के कॉम्पिटेंस में कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो सकते हैं।
माइनर के गार्डियन सर्टिफाइड है, कोर्ट ने बोला है, तो इमूवेबल प्रॉपर्टी में भी contract on behalf of minor कर सकते हैं। फर्स्ट चीज माइनर के बेनिफिट के लिए, एंड सेकंड चीज कोर्ट ने अपॉइंट किए हुए सर्टिफाइड गार्डियन है तो उसके प्रॉपर्टी के कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। माइनर को कोई भी संजोगों में स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का कंडीशन अप्लाई नहीं होगा। नहीं आपने बोला है आपको करना ही पड़ेगा, ऐसा माइनर को नहीं बोल सकते। उसकी प्रॉपर्टी है तो उसमें से लो, बाकी निकलो। माइनर का भी इंसॉल्वेंट नहीं हो सकता। क्यों? माइनर की कोई लायबिलिटी आता ही नहीं, वो पर्सनली लायबल ही नहीं है, उसकी प्रॉपर्टी तक ही वो लायबल है, इसलिए माइनर इंसॉल्वेंट नहीं हो सकता। माइनर सबकी कंसेंट लेके पार्टनरशिप में पार्टनर बन सकता है, माइनर एजेंट बन सकता है, प्रिंसिपल नहीं। क्यों? कोई भी कॉन्ट्रैक्ट में एजेंट के बिहाफ में प्रिंसिपल लायबल होता है, इसलिए माइनर कोई भी इंस्ट्रूमेंट है वो ड्रॉ, डिलीवर, इंडोर्स कर सकता है, एक्सेप्ट नहीं। Minor always can not be bound, इसीलिए वो प्रिंसिपल नहीं बन सकता, लेकिन एजेंट बन सकता है। माइनर है वो कई संजोगों में पेरेंट्स और गार्डियन को क्या लायबल बना सकता है? When he act as agent of the parents, यानी पेरेंट्स की साइन लेके, पेरेंट की कंसेंट लेके किया है, तो माइनर के हर एक काम के लिए उसके गार्डियन लायबल होंगे। इसीलिए तो आपकी कहीं पे भी साइन नहीं चलती, कहीं भी जाते हो लाइब्रेरी और कॉलेज, आपकी गार्डियन की साइन लेते हैं, क्योंकि on behalf of guardian you are entering, your guardian will be liable. आपने स्कूटी परचेस किया था, लेकिन पेमेंट कौन करेगा? आप नहीं करोगे, आपके पेरेंट्स करेंगे, लेकिन आपके पेरेंट्स की साइन नहीं है तो parents also will not be liable. Parents को पूछा ही नहीं, वैसे स्कूटी लेके आ गए, not knowledge, at that time parents not liable. उसको पूछ के किया है तो ही पेरेंट्स लायबल होगा। माइनर और एडल्ट दोनों साथ में मिलकर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो एडल्ट लायबल होगा, माइनर नहीं। किसी ने माइनर के लिए गारंटी दिया हुआ है तो वो लायबल होगा। एक्स ने गारंटी दिया है माइनर क्रिस के लिए और, अ, उसके पेमेंट के लिए क्रिस पे नहीं करेगा तो एक्स पे करेगा। माइनर है वो फुल्ली पेड अप शेयर्स में शेयर होल्डर बन सकता है। पार्टली पेड अप है तो वो शेयर होल्डर नहीं बन पाएगा, फुल्ली पेड अप है तो बन पाएगा, और उसके गार्डियन की साइन के बाद वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो पाएगा। लायबिलिटी ऑफ द टॉर्ट, कुछ सिविल रॉन्ग किया है, गाड़ी चलाते चलाते किसी को लगा दिया, ऐसा कुछ सिविल रॉन्ग किया है, फ्रेंड के पास से गाड़ी लिया था, बोला था मैं नहीं जाऊंगा हाईवे पे लेके, और लेके गया और किसी को लगा दिया। यहाँ एग्जाम्पल होस का है, क्यों? 18 साल से छोटा आदमी कभी टू व्हीलर नहीं चला सकता।
यानी जहाँ लाइसेंस की ज़रूरत है ऐसा व्हीकल नहीं चला सकता। इसलिए हॉर्स का एग्जाम्पल है, हॉर्स लिया था, बोला था देने वाले ने तू ही चलाना, उसको इसके ऊपर सामान नहीं रखना, लेकिन आपने कैरेज सामान रख दिया है, at that time civil wrong है। सिविल रॉन्ग के लिए माइनर की भी लायबिलिटी आ सकती है, उसके लिए सेपरेट एक्ट लर्न करना चाहिए। Friends thank you very much, बने रहिए मेरे साथ, हर एक टॉपिक के डिटेल वीडियो मिलते रहेंगे। Subscribe this channel, share this channel, material सामने रख के पढ़ो तो ही समझ में आएगा। Thank you very much.